अगर आप बीएनएमयू से ग्रेजुएशन कर रहे हैं और आप part one, two and three में से किसी एक का एग्ज़ाम दिए हैं और रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, या आप ये सोच रहे हैं कि पार्ट थर्ड का रिजल्ट जल्द से जल्द जारी होता कि बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम में हिस्सा ले सकें, तो यह वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो में जानेंगे कि part वन, टू, थ्री का रिजल्ट कब तक प्रकाशित किया जा सकता है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए, भूपेंद्र नारायण मंडल विश्वविद्यालय में स्नातक पार्ट वन, टू और थ्री की हो चुकी है परीक्षा। स्नातक तीनों पार्ट का रिजल्ट जल्द प्रकाशित होने में हो सकता है विलंब। अब आइए जानते हैं विस्तार से न्यूज़ है क्या। यहाँ पर देखिए, बीएनएमयू में विभिन्न परीक्षाओं का रिजल्ट प्रकाशन में कोरोना का ब्रेक लगने की संभावना बढ़ गई है। विश्वविद्यालय में स्नातक पार्ट वन, टू और थ्री 2020 की परीक्षा समाप्ति के बाद कॉपी का मूल्यांकन कार्य भी संपन्न हो चुका है। इसी बीच कोरोना की दूसरी लहर का प्रकोप बढ़ने से अब टेबुलेशन कार्य जल्द संपन्न होने की संभावना कम हो गई, यानी कि कॉपी आप लोगों का चेक हो चुका है, अब सिर्फ टेबुलेशन करना बाकी है। कुलपति डॉक्टर आर के पी रमन ने स्नातक पार्ट थर्ड 2020 का रिजल्ट अविलंब प्रकाशित करने का निर्देश परीक्षा विभाग को दिया है, ताकि बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए ऐसे छात्र आवेदन कर सके। लेकिन कोरोना के संक्रमण के कारण छात्रों में संदेह बढ़ने लगा है। हालांकि विश्वविद्यालय प्रशासन टेबुलेशन कार्य जल्द संपन्न कराने की बात कर रहा है। स्नातक पार्ट थर्ड की परीक्षा जनवरी के अंतिम सप्ताह में ही समाप्त हुई थी। कॉपी मूल्यांकन के बाद टेबुलेशन कार्य करना बाकी है। विश्वविद्यालय ने इसके लिए पार्ट टू के छूटे हुए छात्रों की विशेष प्रायोगिक परीक्षा भी ली है, ताकि प्रमोटेड छात्र का पार्ट टू क्लियर हो सके। पिछले एक सप्ताह से अधिकांश दिन विश्वविद्यालय में छुट्टी रहने के कारण कई काम नहीं हो पाया है। इससे पहले दस दिनों तक विश्वविद्यालय के कर्मचारियों की हड़ताल के कारण भी अधिकांश काम ठप रहा। बताया जा रहा है कि सोमवार से नियमित विश्वविद्यालय में कार्यालय खुला रहेगा, लेकिन कोरोना गाइडलाइन का पालन आवश्यक होगा। ऐसी स्थिति में रिजल्ट प्रकाशन में विलंब होने की संभावना बढ़ गई है। इस बाबत विश्वविद्यालय के परीक्षा नियंत्रक ने बताया कि रिजल्ट अविलंब प्रकाशित कराने को लेकर विशेष तैयारियां की जा रही है। उम्मीद है कि बीएड प्रवेश परीक्षा के आवेदन की अंतिम तिथि से पहले तक पार्ट थर्ड का रिजल्ट प्रकाशित कर दिया जाएगा। स्नातक पार्ट थर्ड का रिजल्ट प्रकाशन कराने को लेकर विभिन्न छात्र संगठनों ने विश्वविद्यालय से मांग की है। यानी कि कोरोना हर जगह घुस चुका है। अब देखना यह है कि विश्वविद्यालय पार्ट थर्ड वाले के साथ इंसाफ करता है या नाइंसाफ़ी का मुख पार्ट थर्ड वाले को देखना पड़ेगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।